kali ghata 1980 की हिंदी रोमांटिक थ्रिलर फिल्म है, जिसका निर्माण और निर्देशन वेद राही ने किया है। फिल्म में शशि कपूर, रेखा, डैनी डेंजोंगपा मुख्य भूमिकाओं में हैं। उनके साथ अरुणा ईरानी, ललिता पवार, जगदीप हैं। सहायक भूमिकाओं में नज़ीर हुसैन, ए के हंगल। संगीत लक्ष्मीकांत प्यारेलाल द्वारा रचित था और गीत आनंद बख्शी द्वारा लिखे गए थे। राय बहादुर सतपाल सिंह, नाजिर हुसैन की एक दूरदराज के गांव में बेरहमी से हत्या कर दी जाती है। उनके परिवार में उनकी जुड़वां बेटियां रेखा और रश्मि दोनों का किरदार रेखा ने निभाया है। हैं। रेखा अपने मुख्य संपत्ति प्रबंधक दीवान ए के हंगल और उनके बेटे और फैक्ट्री प्रबंधक किशोर डैनी डेंजोंगपा की मदद से अपना व्यवसाय चलाती हैं। रश्मि और किशोर एक दूसरे से प्यार करते हैं, जो रेखा को अप्रसन्न करता है, जो रश्मि को पेंटिंग कोर्स में भाग लेने के लिए विदेश भेजती है। वहीं रेखा भी अपनी शादी को लेकर उदासीन है। इस बीच उनकी संपत्ति से गुजरते हुए रेखा की कार खराब हो जाती है और प्रेम शशि कपूर उसकी मदद करता है, जिसके पास ऐसी मशीनों के लिए सुनहरा हाथ है। कुछ मुलाकातों के बाद दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। कुछ दिनों के बाद रेखा ने सभी को आश्चर्यचकित करते हुए प्रेम के साथ अपनी सगाई की घोषणा की। वह सगाई से पहले पूरी संपत्ति रश्मि को सौंपना भी चाहती है। सगाई के दौरान जब रेखा का पुलिस इंस्पेक्टर दोस्त विकास जोड़े को इस अवसर के लिए शुभकामनाएं देने के लिए आता है, तो प्रेम संदिग्ध रूप से गायब पाया जाता है। अगली शाम युगल अपनी संपत्ति पर एक झील में लंगर डाले हाउस बोट पर निजी समय बिताने के लिए निकलते हैं। बाद में तूफानी रात में रेखा प्रेम को नाव से गायब पाती है और उसकी तलाश शुरू कर देती है।